अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का Saptahik Rashifal. ये ट्वेंटी सेकेंड जनवरी से लेकर ट्वेंटी एट्थ जनवरी तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टारो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टर्निंग इन, और टर्निंग इन का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि इस वीक आप किसी खास चीज़ से या फिर ओवरऑल ही जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है उससे खुद को विड्रॉ कर रहे हैं, यानी कि बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। कुछ एरीज के लिए लिटरली हो सकता है कि आप किसी चीज़ से खुद को डिस्टेंस करना चाह रहे हैं। अब ये भी सब एरीज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली आपके नेगेटिव थॉट्स, आपके नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स किसी चीज़ को लेकर हो सकते हैं, उनसे खुद को थोड़ा सा डिस्टेंस करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई खास एक्टिविटी है या फिर ओवरऑल ही प्रोफेशनल फ्रंट में ही जो भी हो रहा है उस उन चीज़ों से अपने आप को डिस्टेंस कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए स्ट्रेस का कार्ड है। बहुत ही क्लियर ये कार्ड कहीं एक टेंशन, एक परेशानी होने की बात करता है। अब इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना, क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और वीकली रीडिंग में बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से हम परेशान होते हैं, या फिर मैं कहूँगी अदरवाइज़ भी। देखिए, मोस्ट ऑफ the times अगर हम अपने स्ट्रेस को डीप जाके समझने की कोशिश करें तो कोई बहुत बड़े रीज़न नहीं होते हैं जिनकी वजह से हम परेशान होते हैं। एक you know situation है जिसमें चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं चल रही और हमने एक एक्सट्रीम आउटकम सोच लिया, एक्सट्रीम नेगेटिव आउटकम सोच लिया और हम परेशान होना शुरू कर देते हैं। हम ऐसा मानने ही लगते हैं कि बस अब ऐसा ही होगा। तो देखिए, रीज़न सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि कैसे एक पीस, एक सुकून आप खुद के लिए लेकर आ सकते हैं, आप उस पर फोकस करें और स्ट्रेस के कार्ड को देखकर अपने स्ट्रेस को और ज़्यादा ना बढ़ाएं। ये सिर्फ और सिर्फ माइनर और छोटी छोटी सी चीज़ों को लेकर थोड़ा सा परेशान होने की बात करता है। और हो सकता है एरीज की कुछ टाइम से कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, या फिर ये कमिंग वीक की ही एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे जो भी हो रहा है वो आपके हिसाब से नहीं हो रहा है। कई बारी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ज़्यादा हमारे लिए काम होते हैं, या फिर कुछ लोगों की वजह से कभी कभी you know हम परेशान हो रहे होते हैं। तो फिर से कहूँगी, रीज़न सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपने पूरा पूरा यही फोकस करना है कि कैसे एक सुकून, कैसे एक पीस आप अपने लिए लेकर आएँ। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए टेकिंग शेल्टर का कार्ड है। तो देखिए, हो सकता है कि थोड़ा सा, जैसे कि हमने कार्ड्स में देखा, स्ट्रेस है, टेंशन है और आप किसी से सपोर्ट, किसी से एक हेल्प चाह रहे हैं और इस कार्ड में लिखा हुआ है the answers are within. तो जिस भी चीज़ को लेकर एक जवाब आप चाह रहे हैं या फिर सोल्यूशन आप चाह रहे हैं, हल आप चाह रहे हैं, वो आप ही के अंदर है। तो खुद के साथ टाइम स्पेंड करें। आप का सबकॉन्शियस माइंड या फिर आपकी इंट्यूशन, आपकी गट फीलिंग आपको क्या कह रही है, उसको ज़रूर आप अटेंशन दें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए टॉरस आप लोगों के लिए देखिए कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है अबंडेंस। तो बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहने वाले हैं, क्योंकि अबंडेंस के अगर हम लिटरल मीनिंग को देखें तो जितना हम चाहते हैं उससे ज़्यादा होने की बात करता है। तो इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी चीज़ें आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि ये कार्ड मनी का है। तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड भी या तो आपको गेन हो रहा है या फिर आप फोकस कर रहे हैं, या फिर जो भी प्रॉफिट्स पीछे आपको हुए, जो भी फ़ायदा हुआ, जो भी you know money अगर आपके पास आया, उसको आप इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the creator का कार्ड है। ये कार्ड कहीं एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, किसी चीज़ को क्रिएट करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही पर्सनल फ्रंट के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। तो देखिए, दोनों ही फ्रंट्स के लिए मेल फिगर्स के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही मैस्कुलिन एनर्जीज़ की बात करते हैं। तो हो सकता है कि बहुत एक you know masculine energies में या तो आप रह रहे हैं या फिर कोई मेल फिगर हैं जिनके साथ आपका ज़्यादा कनेक्शन हो रहा है, ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही हैं, उनकी तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज आपके लिए हैं या आप उनको किसी भी लाइफ के एरिया में सपोर्ट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं। और ये मेल फिगर कोई भी हो सकते हैं, कुछ के लिए फादर, कुछ के लिए कुलीग, कुछ के लिए बॉस, कुछ के लिए कोवर्कर, कुछ के लिए फ्रेंड, कुछ के लिए ब्रदर, अगेन कोई भी मेल फिगर हो सकते हैं जिनके साथ फिर से मैं कहूँगी आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, बातचीत हो रही है, या फिर उनकी तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज है या आपकी तरफ से उनके लिए एक सपोर्टिव एनर्जीज हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट में बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली चीज़ों को आप डील करते हुए दिख रहे हैं। एंड यस, बहुत अमेजिंग एनर्जीज कहीं पर्सनल फ्रंट में भी रह रही हैं। कोई ऐसी एक्टिविटी, कोई ऐसी चीज़ हो रही है जो एक enthusiasm, excitement, high energy levels लेकर आ रही है। जो भी आप चाहते हैं उसके लिए काफ़ी आप मोटिवेटेड भी रहते हुए दिख रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए फेलो ट्रैवलर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहते हैं support is all around you. तो आपके आसपास जो भी लोग हैं, पर्सनल फ्रंट हो या प्रोफेशनल फ्रंट हो, आपके लिए you know बहुत सपोर्टिव रहते हुए दिख रहे हैं। अगर आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड हेल्प चाहिए तो वो आपको हेल्प करने के लिए रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था टॉरस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्रिएटिविटी, और ये कार्ड कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड गेन, फ़ायदा होने की बात करता है या फिर इन्हीं चीज़ों पे फोकस भी करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। साथ ही साथ ये कार्ड कहीं कंफर्ट और लग्जरी की भी बात करता है और ये भी कुछ जेमिनीज या फिर काफ़ी सारे जेमिनीज के प्रोफेशनल फ्रंट में किसी ना किसी लेवल पे किसी ना किसी तरीके से रहता हुआ दिख रहा है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, तो उसी से ही रिलेटेड एक पॉजिटिव आउटकम भी इस वीक आपको मिल सकता है। एंड क्योंकि ये क्रिएटिविटी का कार्ड है तो जो भी काम आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे हैं बहुत ही क्रिएटिविटी के साथ करना चाह रहे हैं या फिर अगेन कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पॉसिबिलिटीज़ का कार्ड है। पॉसिबिलिटीज़ के लिटरल मीनिंग को देखें तो जिस भी चीज़ पे पर्सनल फ्रंट में आप फोकस कर रहे हैं उसी से रिलेटेड क्या आपकी और पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, क्या और सिनेरियोज हो सकते हैं, क्या आपके पास और ऑप्शंस हैं, उनके ऊपर आप फोकस कर रहे हैं। एंड इन the process अगर किसी खास चीज़ से या फिर ओवरऑल ही चीज़ों से थोड़ा सा डिस्टेंस करना पड़े तो वो भी आप करते हुए दिख रहे हैं। दूर अंदेशी से काम करना चाह रहे हैं या फिर दूर अंदेशी से चीज़ों को समझते हुए दिख रहे हैं। देखिए इस कार्ड में ईगल है और ईगल हम सब जानते हैं कि कहीं फार साइटेड एनर्जीज़ के लिए जानी जाती है और कहीं ऐसी ही अगेन कहूँगी फार साइटेड एनर्जीज़ जो भी आप इस वीक अपने पर्सनल फ्रंट में कर रहे हैं उसी से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। And eagle is also a symbol of power and strength. तो कहीं ये वीक अगर हम इन जनरल के लिए देखें तो काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एक पावर स्ट्रेंथ आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं काफ़ी कॉन्फिडेंस भी आपको रहता हुआ दिख रहा है, खुद को लेकर या फिर जो भी काम कर रहे हैं उसको लेकर या जिन आप गॉड को मानते हैं उनको लेकर।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डिस्टेंट थंडर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है क्लियर the air. तो बहुत ही क्लियर मैसेज है। किसी भी चीज़ को लेकर अगर अभी आपको थोड़ा सा भी डाउट हो रहा है तो आप सावधान हो जाएं, चीज़ों को कैजुअली ना लें, चीज़ों को फॉर ग्रांटेड ना लें। सबसे पहले you know अपने डाउट को क्लियर करें। और फिर से कहूँगी, जो भी चीज़ आपको लगता है कि गलत हो सकती है या फिर you know सही डायरेक्शन में नहीं जा रही है, यहाँ पर कोई इंसान हो सकता है, सिचुएशन हो सकती है, तो आप कॉशियस रहें, कॉन्शियस रहें और कैसे चीज़ों को आप सॉल्व करके बहुत ही सेफली आगे बढ़ सकते हैं उस पर आप ज़रूर फोकस करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ बेज इस वीक, बेज एंड ब्राउन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेशेंस। और देखिए पेशेंस के लिटरल मीनिंग को अगर देखें तो सब्र की बात करता है। और या तो इस वीक स्पेसिफिकली किसी खास चीज़ को लेकर या इन जनरल अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप एक पेशेंस, एक सब्र रख रहे हैं या फिर रखने की ज़रूरत है। तो देखिए patience is not a negative card, but yes at the same time ये कार्ड कहता है कि जो भी आप चाह रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में वो अभी आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। आपको थोड़ा सा सब्र रखना है, आपको थोड़ा सा इत्मीनान रखना है, आपने इम्पल्सिव नहीं होना, जल्दबाजी नहीं करनी, रेस्टलेस नहीं होना है। तो फिर से मैं कहूँगी कि जो भी आप चाह रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में खासकर इस वीक आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। एंड अगर आप थोड़ा सा पेशेंस के साथ चीज़ों को डील करते हैं तो नियर फ्यूचर में ज़रूर उन चीज़ों को आप अचीव कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the master का कार्ड है। The master का कार्ड दो तीन चीज़ों को कहता की बात करता है। सबसे पहली चीज़, पीछे अगर कोई भी चीज़ आपको परेशान कर रही थी तो इस वीक आप उन्हीं सब चीज़ों को मास्टर करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि उन चीज़ों से अपने आप को बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं, अपने आप को इतना स्ट्रांग बनाते हुए दिख रहे हैं कि वो चीज़ें बियॉन्ड the point आपको परेशान नहीं कर पा रही हैं। दूसरी चीज़ मास्टर का कार्ड कहता है कि स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में या तो आप खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं या फिर इन्वॉल्व हो रहे हैं। ये सब के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप you know किसी रिलीजियस प्लेस को विजिट कर रहे हैं या फिर आपके घर में कोई पूजा हो रही है या जिन भी गॉड को आप मानते हैं उसी से ही रिलेटेड कोई एक्टिविटी हो रही है। तो फिर से कहूँगी कि स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में आप खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं, सबके लिए डिफरेंट रह सकती हैं। एंड तीसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि जिस भी गॉड को आप मानते हैं उनकी ब्लेसिंग्स आपके ऊपर हैं। तो अगर इस वीक भी कोई भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है, ये कार्ड आप लोगों को रिमाइंड करा रहा है कि जिन भी गॉड को अगेन आप मानते हैं वो आपके साथ हैं, तो आप परेशान बिल्कुल भी ना हों।
एंड इन जनरल की या फिर गाइडेंस की एनर्जी से आप लोगों के लिए क्रॉसिंग ब्रिजेस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है it's time for healing, connecting, mending and releasing. तो पीछे किसी भी लव्ड वन से, क्लोज वन से या फिर को वर्कर, कुलीग से कुछ भी इशू मसला हुआ, ये कार्ड आपको कहता है कि उसको रिजॉल्व करें, उसको सॉल्व करें और मन में ग्रजेस ना रखें, कहीं you know चीज़ों को मेंड करें। इनफैक्ट देखिए, मेंडिंग का मतलब होता है कि जो भी चीज़ आपकी लाइफ में ठीक नहीं चल रही है उसको आप मेंड करें, उसको आप फिक्स करें। एंड कोई चीज़ परेशान कर रही है उससे रिलेटेड हीलिंग करें और जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं या फिर वर्क फ्रंट में को वर्कर्स, कोलीग्स हैं, उनसे आप कनेक्ट करें, उनसे आप इंटरैक्ट करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है लेजीनेस। और देखिए लेजीनेस के लिटरल मीनिंग को देखें तो आलस की बात करता है और कुछ ऐसी ही एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए इस लेजी, इस आलस वाली एनर्जीज का रीज़न सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़ा सा रिलैक्स करना चाह रहे हैं, इतना ज़्यादा आपका काम करने का मन नहीं कर रहा है, आपको लग रहा है कि थोड़ा सा वेकेशन ले लें, थोड़ा सा अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट करें, चार्ज करें। और देखिए जो एक रीज़न मेरे माइंड में आया, मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से अपने प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में इन्वॉल्व होते हुए नहीं दिख रहे हैं, बहुत एक्टिवली अपने गोल, अपने मकसद को लेकर एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। कहीं थोड़ा सा रिलैक्स करना चाह रहे हैं, चिल करना चाह रहे हैं, आराम करना चाह रहे हैं, या फिर लिटरली इस वीक आप अपने काम को लेकर थोड़े से लेजी हो रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कंपैरिजन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आपके मन में किसी चीज़ को लेकर बहुत एक उधेड़ बुन या फिर सोच रहती हुई दिख रही है और ये सोच सबके लिए डिफर करेगी, लेकिन कंपैरिजन का कार्ड कहता है कि लिटरली किसी चीज़ को लेकर एक कंपैरिजन रह रहा है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, तो पॉसिबल नहीं है कि आप लोगों के मन में किस चीज़ को लेकर एक कंपैरिजन रह रहा है उसको मैं मेंशन करूँ, लेकिन इतना मैं ज़रूर आपको कह सकती हूँ कि कंपैरिजन और कंपटीशन हमेशा ही ख़राब नहीं होते हैं। जब ये कंपैरिजन कंपटीशन हमें ग्रो करने में हेल्प करते हैं, हमारी लाइफ में हैप्पीनेस लेकर आते हैं, प्रोग्रेस लेकर आते हैं, तो बहुत अच्छे होते हैं। लेकिन जब ये कंपैरिजन और कंपटीशन हमें परेशान करते हैं, हमें डीमोटिवेट करते हैं, तो हमें ज़रूर पॉज करके इनको let go करना चाहिए, चीज़ों को समझना चाहिए कि क्यों you know हम ऐसी एनर्जीज़ में रह रहे हैं और कैसे हम इसी एनर्जी को ओवरकम कर सकते हैं।
और देखिए, जो भी कंपैरिजन आपके मन में चल रहा है आपके पर्सनल फ्रंट में, कहीं या तो इस कंपैरिजन की वजह से हम सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में आ जाते हैं या फिर इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स में आ जाते हैं। जब इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स में आते हैं तो हमें लगता है कि भाई हम गुड इनफ नहीं हैं या फिर हम कर नहीं सकते हैं, हम अपने लिए बहुत क्रिटिकल हो जाते हैं। और जब सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स आता है तब कहीं हम अपने आप को बहुत ही फन्ने खां समझने लगते हैं और दोनों ही सिनेरियो में कहीं हम आगे चलकर परेशान होते हैं। तो इस चीज़ को अगर आप चेक करके करेक्ट करते हैं इस वीक, तो देखिए अदरवाइज़ भी हो सकता है आपको ना समझ में आए, लेकिन फ्यूचर के लिए आप चीज़ों को बेहतर करेंगे, और अगर नहीं करेंगे करेक्ट तो फिर आगे चलकर आप थोड़ा परेशान रह सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए मिस्टिक हीलर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है healing energy flows through you. तो कोई भी चीज़ अगर आपको बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है, आपके अंदर हीलिंग पावर है उसको ठीक करने की, उसको हील करने की। जब इस चीज़ को आप रियलाइज़ करेंगे तो खुद ब खुद वो चीज़ आपकी हील हो जाएगी और आप बेटर फील करेंगे। और यही आप लोगों के लिए इस वीक के लिए गाइडेंस भी है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए टॉरस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green and yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्किज़ोफ्रेनिया, और ये कार्ड कहता है इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में इन जनरल या फिर किसी खास चीज़ को लेकर आप थोड़ा सा अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, एक स्टक एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है ना तो आप आगे जा सकते हैं ना आप पीछे जा सकते हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। कोई डिसीजन, कोई चॉइस अगर आपको लेना है तो कहीं वो भी लेना काफ़ी मुश्किल रह रहा है, आप एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि जितना भी डिफ़िकल्ट डिसीजन लेना हो, जितना भी डिफ़िकल्ट एक्शन इनिशिएटिव्स लेना हो, आप ज़रूर ज़रूर लें, क्योंकि जब तक आप डिसीजन नहीं लेंगे, एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे, तब तक आप इस सिचुएशन में से अपने आप को बाहर भी नहीं निकाल पाएंगे। कभी कभी बहुत बड़ी कोई सिचुएशन होती है और कभी कभी बहुत ही छोटी मोटी चीज़ें हमें परेशान करती हैं। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो बड़ी चीज़ें तो इतनी ज़्यादा नहीं रहती हुई दिख रही हैं, छोटी मोटी चीज़ें ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। और फिर से कहूँगी वर्गोस, एक्शन लें, इनिशिएटिव्स लें, जो भी आपको ठीक लग रहा है, तभी आप खुद को इस सिचुएशन में से भी बाहर निकाल पाएंगे।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मोरालिटी का कार्ड है। दोनों ही फ्रंट्स के लिए सोच के कार्ड हैं, तो कहीं माइंड से आप चीज़ों को ज़्यादा डील कर रहे हैं, लॉजिकली ज़्यादा अगेन हर चीज़ के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन कोई भी चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब वो ओवर हो जाती है हमें परेशान करती है। तो इस वीक ख्याल रखें कि आप बहुत ज़्यादा अपने माइंड को तो नहीं हर चीज़ में इन्वॉल्व कर रहे हैं, एक हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें। पर्सनल फ्रंट के लिए अगेन मोरालिटी के कार्ड को देखें, राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को देख रहे हैं, एथिकली मॉरली राइट या फिर करेक्ट होना चाह रहे हैं और इसीलिए हो सकता है ज़्यादा परेशान भी हो रहे हों। और जब भी भी मोरालिटी का कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि कोई भी चीज़ खुद में ना तो कम्प्लीटली सही होती है ना ही कम्प्लीटली गलत होती है। एंड मैंने बहुत बारी आप लोगों को कसाई और गाय वाली कहानी भी सुनाई है, फिर से एक बारी रिपीट कर देती हूँ। एक बार एक कसाई गाय के पीछे भाग रहा होता है, उसकी इंटेंशन गाय को मारना होता है और उसको पता नहीं लगता, गाय राइट साइड में मुड़ जाती है। सामने खड़े हुए इंसान से पूछता है कि गाय किस तरफ गई, उसे समझ में आ जाता है ये कसाई है, इसकी इंटेंशन ठीक नहीं है, ये गाय को मारेगा। वो झूठ बोल देता है, बोलता है गाय लेफ्ट को गई। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि ये सही है या फिर गलत है, क्योंकि आइडियली देखिए उसने झूठ बोला और बोलते हैं झूठ बोलना पाप है, लेकिन इस सिचुएशन में अगर आप देखेंगे तो उसका झूठ सही है क्योंकि उसके झूठ के पीछे इंटेंशन था गाय की जान बचाना। तो इसी तरीके से देखिए कंप्लीटली ना तो कोई चीज़ अच्छी होती है ना ही बुरी होती है, तो बहुत ज़्यादा राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को ना देखें, खुद को लेकर बहुत हार्ड ना हो या फिर अपने लव्ड वन को लेकर बहुत ज़्यादा हार्ड ना हो, थोड़ा सा रिलैक्स करें, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल हो, बहुत ज़्यादा रिजिड भी किसी चीज़ को लेकर ना हो। क्योंकि मोरालिटी क्वीन है तो कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है जिनकी वजह से ऐसी एनर्जीज़ में आप रह रहे हैं और कुछ वर्गोज खुद ही ऐसी एनर्जीज़ में हो, तो जो भी हो अगेन कहूँगी रिलैक्स करें, चिल करें, फ्लेक्सिबल हों, बहुत ज़्यादा रिजिड ना हो और बहुत ज़्यादा राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर मॉरली एथिकली राइट होने के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को ना डील करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए प्रोटेक्टेड बाय एंजल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you are cherished by the angels. तो बहुत ही सिंपल मतलब है कि एंजल्स आपको लव करते हैं, एंजल्स आपके साथ हैं, आपको हर सिचुएशन में हर सर्कमस्टांसेस में प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए गाइडेंस के कार्ड ने और ज़्यादा आपके लिए बहुत एक ब्यूटीफुल मैसेज भेजा है, तो प्लीज़ थोड़ा रिलैक्स हो आप, बिल्कुल भी ज़्यादा परेशान ना हो। और एक और चीज़ देखिए मुझे याद आई, हो सकता है वर्गोज अगर आप परफेक्शनिस्ट हो रहे हैं किसी भी सिचुएशन में तो उस चीज़ को भी आप ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि इस पूरी ही दुनिया में कुछ भी परफेक्ट नहीं है। देखिए गॉड ने भी सेम किसी को नहीं बनाया, परफेक्ट कुछ भी नहीं है, थोड़ा बहुत इधर उधर चीज़ें हो ही जाती हैं। और एक कोटेशन भी है, इम्परफेक्शन is beauty. तो कहीं you know इस चीज़ को भी अगेन चेक करके आप ठीक करें। ऐसा करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है आइसोलेशन। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर आप थोड़ा सा परेशान, थोड़ा सा हर्ट हो सकते हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और दूसरी बात देखिए, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ वीक की रीडिंग है। और वीकली रीडिंग में बहुत बड़े कोई मसले, बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। और देखिए हम हर्ट दो तीन रीजंस की वजह से होते हैं। एक, जब हमने बहुत एक हाई एक्सपेक्टेशंस किसी इंसान से, सिचुएशन से या फिर किसी भी चीज़ से रखी होती हैं और कहीं उस तरीके से चीज़ें नहीं होती हैं, हम हर्ट होते हैं। दूसरा, हम हर्ट होते हैं जब हम बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं, जब हम ओवर इमोशनल चीज़ों को लेकर हो जाते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को अगर आप चेक करके करेक्ट करेंगे, यानी कि बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस ओवरऑल इस वीक से ही नहीं रखेंगे, इमोशनली थोड़ा सा स्ट्रांग बनेंगे, तो इस वीक को आप बेटर कर पाएंगे। जैसे कि ये कार्ड कहता है आप हर्ट हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं, इन एनर्जीज़ को भी आप ओवरकम कर पाएंगे, यानी कि ये एनर्जीज़ आपको इफेक्ट नहीं कर पाएंगी। नटशेल में फिर से कहूँगी, इस वीक को आप बेटर कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड है। I don't know इस कार्ड को आप लोग कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में दो फिगर्स हैं और दोनों के ही चेहरे के ऊपर एक और चेहरा लगा हुआ है। एक गाना भी पहले ज़माने का है, कहीं एक चेहरे पे कई चेहरा लगा लेते हैं लोग। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि आप रियलिटी को नहीं देख पा रहे हैं, आप सच को नहीं देख पा रहे हैं। किसी चीज़ को, इंसान को अगर आप बहुत अच्छा समझ रहे हैं तो हो सकता है वो इतने अच्छे नहीं हैं, या फिर अगर आप उनको बहुत गलत समझ रहे हैं तो हो सकता है वो इतने गलत नहीं हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, कोई भी बड़ा डिसीजन लें, कोई भी बड़ी चॉइस लें, सच को जान कर लें या फिर सच से खुद को वाकिफ़ सबसे पहले करें, रियलिटी को डीपली समझें, उसके बाद ही कोई एक्शन इनिशिएटिव्स लें, क्योंकि जब तक आपको ट्रूथ नहीं पता होगा तब तक जो भी आप करेंगे वो रॉन्ग हो सकता है। और इस वीक अगर आपको ना एहसास हो, आगे जाके आप परेशान हो सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप आपने रखना है।
और देखिए ओवरऑल के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड कहता है कि कहीं माइंड में बहुत सारी इमेजेस हैं या फिर एक कंफ्यूजन है, चीज़ों को लेकर क्लैरिटी नहीं है, तो क्लैरिटी ज़रूर लेकर आएँ। जो भी आप कर रहे हैं, जो भी आप चाह रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए एम्ब्रेसिंग एंथुजियाज्म का कार्ड है। देखिए दोनों ही कार्ड्स बहुत ग्रेट एनर्जीज की बात नहीं करते हैं और इसीलिए शायद गाइडेंस का कार्ड कहता है आपने इस वीक कॉन्शियसली एफर्ट करके खुद को किसी ना किसी ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व करना है जो एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट लेकर आए। क्योंकि जब एक्सटर्नली चीज़ें उस तरीके से नहीं रह रही होती हैं या फिर हमें थोड़ा सा लो कर रही होती हैं तो हमें खुद से ही एफर्ट करना पड़ता है ताकि हम एक नेगेटिव एनर्जी में डीप में ना जाएँ। तो इस चीज़ का भी ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon and rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पार्टिसिपेशन। और जैसे कि नाम कहता है, ये कार्ड हर चीज़ में इन्वॉल्व होने की, पार्टिसिपेट करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है, हाई एनर्जी लेवल्स हैं। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उससे रिलेटेड काफ़ी एक मोटिवेशन भी रहती हुई दिख रही है। जो भी लोग आपके आसपास हैं, यानी कि आपके कोवर्कर्स, कोलीग्स, उनकी तरफ से सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं। पॉजिटिव चेंजेस इस वीक कुछ स्कॉर्पियोज या फिर काफ़ी सारे स्कॉर्पियोज के प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकते हैं। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो हो सकता है कि कोई बहुत बड़ा चेंज ना हो, इक्का दुक्का के लिए ये भी रह सकता है, लेकिन ओवरऑल के लिए छोटे मोटे चेंजेस, छोटे मोटे एक you know फिर से कहूँगी पॉजिटिव चीज़ें इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में ज़रूर रहेंगी। एंड कहीं फिर से कहूँगी चीज़ों में इन्वॉल्व होते हुए, पार्टिसिपेट करते हुए, एक्टिवली एक्शन इनिशिएटिव्स अपने गोल, अपने मकसद के लिए आप लेते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the source का कार्ड है। क्या बात है स्कॉर्पियोज, दोनों ही फ्रंट्स में कहीं सिमिलर सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कहीं ये भी वॉन्ड्स का कार्ड है, फायर एनर्जीज को रिप्रेजेंट करता है, तो कहीं पर्सनल फ्रंट में भी एक बहुत ज़बरदस्त एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। अपने गोल, अपने मकसद को लेकर आप काफ़ी मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि the source का कार्ड नई बिगनिंग की भी बात करता है, तो किसी लेवल पे किसी तरीके से नई बिगनिंग हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में भी अगेन एक्शन इनिशिएटिव्स आप लेते हुए दिख रहे हैं। फिर से कहूँगी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज दोनों ही फ्रंट्स में रह रही हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए नैरो पाथवे का कार्ड है और इस कार्ड में लिखा हुआ है ट्रेड थॉटफुली। तो क्या होता है ना स्कॉर्पियोज, जब बहुत एक एंथुजियाज्म होता है, एक्साइटमेंट होती है, हम आई हाई एनर्जी लेवल्स में होते हैं, तो कहीं चीज़ों को ना हम कैजुअली लेना शुरू कर देते हैं। हम छोटी छोटी सी चीज़ों पे अटेंशन नहीं देते हैं या फिर छोटी छोटी चीज़ें जो ठीक नहीं हो रही होती हैं उनको इग्नोर करते हैं, हम ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं और ऐसे में बिना सोचे समझे हम कुछ चीज़ों को करते हैं और बाद में हम परेशान होते हैं। तो नटशेल में आपके लिए यही मैसेज है कि आप ओवर कॉन्फिडेंट ना हो। आप सब ने सुना होगा over confidence leads to destruction. कहीं you know धरातल से, ज़मीन से जुड़े हुए रहें, अपनी ग्राउंडिंग इस वीक ज़रूर करें। ग्राउंडिंग के लिए आपको कुछ भी आउट ऑफ the way जाके नहीं करना है। सिंपली अगर आप पार्क में वॉक करते हैं, फिजिकल एक्टिविटीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व करते हैं, तो वो भी आपकी ग्राउंडिंग करता है। और ऐसा करेंगे तो फिर से मैं कहूँगी कि इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे। हालांकि देखिए बेहतर तो इस वीक की एनर्जीज हैं ही हैं, लेकिन इस बेहतर एनर्जीज में आप बिना सोचे समझे कोई ऐसा एक्शन इनिशिएटिव ना ले लें जिसकी वजह से आप आगे चल के परेशान हो, इसका आपने ख्याल रखना है। नटशेल में अगर गाइडेंस मुझे आपको देनी हो तो यही है कि जोश में होश ना खोएं, थोड़ा सा संभल कर चलें, थोड़ा सा केयरफुल रहें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है गिल्ट, और इस कार्ड के लिटरल मीनिंग के हिसाब से अगर देखें तो हो सकता है सेजिटेरियस आपसे पीछे या फिर इस वीक कोई गलती हो रही है, आप कुछ चीज़ों को ठीक से नहीं कर रहे हैं और इतना ज़्यादा इन चीज़ों पे आप फोकस कर रहे हैं कि आप बहुत परेशान हो रहे हैं। और जब भी भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि जितनी भी नेगेटिव इमोशंस होती हैं ना, उनमें से सबसे ख़राब, सबसे गलत नेगेटिव इमोशन होती है गिल्ट, क्योंकि गिल्ट में हम अपने आप को उस चीज़ की सज़ा देते हैं जिसको हम ठीक नहीं कर सकते हैं, जिसको हम बदल नहीं सकते हैं, क्योंकि जो गलती हमसे हो गई वो हो गई, अब उसके लिए कुछ भी नहीं किया जा सकता। और हम you know अगर उस गलती से लेसन लें, उस गलती ने हमें क्या सिखाया, उससे लर्निंग लें, आगे बढ़ें और फिर you know अपने आप से प्रॉमिस करें कि इस गलती को अब हम दोबारा रिपीट नहीं करेंगे, तो हम अपने फ्यूचर को सुधारते हैं। और यही you know इस कार्ड का मैसेज है और यही मैं भी आपको कहूँगी कि अगर किसी गलती की वजह से या फिर किसी भी और चीज़ की वजह से आप बहुत ज़्यादा खुद को परेशान कर रहे हैं या फिर परेशान हो रहे हैं, तो उस सिचुएशन से आप लर्निंग लें, लेसन लें और अगर कोई प्रॉब्लम है जो आपको बॉदर कर रही है तो उसका क्या सोल्यूशन है, आप उस पर फोकस करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए न्यू विजन का कार्ड है और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है कि इस वीक सेजिटेरियस जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में कर रहे हैं, कहीं आप थोड़ा सा अपना परसेप्शन बदलना चाह रहे हैं, चीज़ों को देखने का, डील करने का अपना नज़रिया बदलना चाह रहे हैं। हो सकता है सेजिटेरियस पीछे आप बहुत ही फिक्सेटेड थिंकिंग के साथ चीज़ों को डील कर रहे थे, चीज़ों को देख रहे थे, और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि भाई बहुत फिक्सेटेड होने से परेशान होते हैं, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होना चाहिए और थोड़ा सा अगेन डिफरेंट परसेप्शन से भी चीज़ों को समझना चाहिए। एंड ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो बहुत अच्छा कर रहे हैं। मुझे अभी तक याद है मेरे साइकोलॉजी के सर हमेशा हमेशा कहते थे कि जब आप नज़ारा नहीं बदल सकते हैं ना तो नज़रिया बदल लीजिए, नज़ारा बदल जाएगा, आप बेटर फील करेंगे। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि अगर पीछे आपने खुद को थोड़ा सा समेटा हुआ था, आप होल्ड बैक कर रहे थे, कहीं you know थोड़े से सबमिसिव आप हो रहे थे, तो इन एनर्जीज में से भी खुद को बाहर निकाल रहे हैं। आप चीज़ों को खुल के एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं, आप चीज़ों को खुल के समझना चाह रहे हैं, एक नया विजन आप क्रिएट करना चाह रहे हैं, एक नए अंदाज से, एक नए तरीके से आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत कुछ ग्रेट हो रहा है आपके पर्सनल फ्रंट में या फिर you know बहुत अमेजिंग एनर्जीज़ हैं, बट you know पीछे अगर किसी भी चीज़ को लेकर आप परेशान हो रहे थे तो इस वीक कहीं उसी से ही रिलेटेड एक बेटर एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, या फिर उसी सिचुएशन से, उसी माइंड में जो भी एनर्जीज थी उनसे किसी लेवल पे आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वॉन्डरिंग पाथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है enjoy the journey. Most of the times हम लोग क्या करते हैं, हम एंड रिजल्ट पे फोकस करते हैं और हमें लगता है जब हमें ये चीज़ मिल जाएगी ना तब हम खुश होंगे। हम भूल जाते हैं कि जितना इम्पोर्टेंट गोल का मिलना होता है उतना ही इम्पोर्टेंट होता है जो जर्नी है, जो प्रोसेस है, हम उसको भी इंजॉय करें। तो इस चीज़ का ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है we are the world और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं या फिर ज़्यादा लोगों से आपकी इंटरेक्शंस हो रही हैं। होता है ना कभी-कभी जो भी लोग हमारे प्रोफेशन से डायरेक्टली इनडायरेक्टली कनेक्टेड हैं उनसे बाय चांस ही हमारी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही होती हैं, या फिर कभी-कभी कॉन्शियसली भी हम उन लोगों से मिलना चाहते हैं। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपकी ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं क्योंकि ये वर्ल्ड का कार्ड है। कुछ के लिए हो सकता है आउट ऑफ the world से रिलेटेड भी कोई एक्टिविटी किसी न किसी लेवल पे इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है। और देखिए इस कार्ड में जो भी लोग हैं सबने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है, तो कहीं बहुत एक कोऑपरेटिव सपोर्टिव सी एनर्जीज भी जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी तरफ से आपके लिए, आपकी तरफ से उनके लिए रहती हुई दिख रही हैं। अपना नेटवर्क आप बढ़ाना चाह रहे हैं या फिर आपका नेटवर्क सोशल सर्कल बढ़ रहा है। एंड कहीं कोई इवेंट, कोई सेलिब्रेशन, कोई गेट टुगेदर भी इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह सकता है, क्योंकि ये मनी का कार्ड है तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड या तो इस वीक आपको किसी न किसी लेवल पे फ़ायदा हो रहा है या फिर इन्हीं चीज़ों पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the rebel का कार्ड है। और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, जो फिगर है उनके पैरों में चेन्स हैं और कहीं चेन टूटी हुई है। तो जो भी चीज़ें आपको पीछे या इस वीक बांध रही हैं, जो भी आप चाहते हैं उसको अचीव करने से आप उन्हीं सारे बंधन को तोड़ना चाह रहे हैं या फिर तोड़ रहे हैं। और रिबेल के लिटरल मीनिंग को भी हम देखें तो कहीं you know against the tide जाने की बात करता है। जो भी रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको तोड़ के rebel means against you know किसी चीज़ के जाके अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए आपके घर के बड़े हो सकते हैं, कुछ के लिए सोसाइटी के रूल्स हो सकते हैं। अगेन जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर डिफ, डिफर करेगा। यहाँ पे रिबेल का कार्ड लिटरली अगर हम देखें तो यही कह रहा है कि बहुत एक रिबेलियस सी एनर्जीज हैं जहाँ पे आप बियॉन्ड the point कुछ भी बर्दाश्त नहीं करना चाह रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, अपने लिए स्टैंड ले रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि बस अब जो भी हो, जो आप चाहते हैं उसको करना ही करना है। और देखिए ये एक बहुत पॉजिटिव कार्ड है क्योंकि राइडर वैट में रिबेल is the emperor. तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि ऐसी आपकी एनर्जीज हैं या फिर कोई मेल फिगर या फिर जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं वो आपको बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट कर रहे हैं अपने गोल, अपने मकसद के लिए आउट ऑफ the way जाने के लिए या फिर you know कुछ भी हो जाए उसके लिए स्टैंड लेने के लिए। तो ओवरऑल के लिए पर्सनल फ्रंट, प्रोफेशनल फ्रंट दोनों ही काफ़ी अच्छे रहते हुए दिख रहे हैं।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वास्ट विस्तास का कार्ड है और ये कार्ड कहता है एक्सपैंड your horizons. और कहीं देखिए दोनों ही कार्ड्स इसी एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कहीं देखिए we are the world का कार्ड भी एक्सपेंशन की बात करता है और रिबेल में भी चेन्स टूटी हुई हैं, तो जो भी चीज़ बांध रही है, लिमिट कर रही है, उसको तोड़कर एक एक्सपेंशन ही रिप्रेजेंट होता है। तो कहीं you know जो भी गाइडेंस का कार्ड है या फिर इन जनरल की एनर्जीज का कार्ड है, वही आप करते हुए भी दिख रहे हैं। जो लोग थोड़ा सा भी हेजिटेट कर रहे हैं, ऐसी एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं, उनके लिए मैसेज है कि बिल्कुल भी हेजिटेट ना करें, एक्सपैंड करें, आगे बढ़ें, चीज़ों को एक्सप्लोर करें and let nothing stop you this week to achieve your goal, to achieve what you want in life. वैसे तो हमेशा ही ऐसा नहीं होना चाहिए, बट इस वीक आप लोगों के लिए खास मैसेज है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का Saptahik Rashifal. और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सॉरो, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही आप थोड़े से उदास, थोड़े से मायूस होते हुए दिख रहे हैं। और इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना है, क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और वीकली रीडिंग में वैसे भी छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और देखिए बियॉन्ड the point किसी भी सिचुएशन में हम कितना उदास होते हैं, कितना परेशान होते हैं, ये डिपेंड करता है कि हमारे माइंड में उसी सिचुएशन को लेकर सेल्फ टॉक कैसी चल रही है। जब ये सेल्फ टॉक नेगेटिव होती है तो सिचुएशन अगर you know fifty percent ख़राब है, हम हंड्रेड परसेंट उसमें परेशान होते हैं। और अगर हमारा सेल्फ टॉक पॉजिटिव है तो सिचुएशन अगर फिफ्टी परसेंट ख़राब है, हम टेन टू ट्वेंटी परसेंट परेशान होते हैं। तो देखिए जो भी एक्सटर्नल लेवल पे सिचुएशन हो, आप किस लेवल तक परेशान होंगे ये आपकी खुद से जो अंदरूनी सेल्फ टॉक चल रही है उस पर डिपेंड करेगा। और वैसे भी देखिए ये कार्ड कहीं एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में भी रहने की बात करता है, तो थोड़ा सा अपनी एनर्जीज में शिफ्ट लाएंगे, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखेंगे तो इस वीक की एनर्जीज को बेहतर कर पाएंगे, नहीं तो थोड़े उदास, थोड़े परेशान आप रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए हीलिंग का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पीछे या फिर इस वीक कोई चीज़ आपको हर्ट करी, किसी चीज़ ने आपको परेशान किया, उसी से ही रिलेटेड एक हीलिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर ये वीक की एनर्जीज आपकी हीलिंग कर रहा है।
एंड कहीं आप थोड़े से इमोशनल, थोड़े से सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर। कहीं एक बहुत ही रिलैक्सेशन वाली और बहुत ही एक you know peace loving वाली एनर्जीज भी आपकी तरफ से रहती हुई दिख रही हैं। इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि मुझे किसी भी झमेले में नहीं पड़ना है, मुझे किसी भी इशू में नहीं पड़ना है, मुझे ना थोड़ा सा पीस ऑफ माइंड चाहिए, हैप्पीनेस चाहिए। तो जो भी चीज़ें आपको हैप्पीनेस देती हैं, जॉय देती हैं, आप उसमें खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं। एक लविंग केयरिंग एनर्जीज आपकी तरफ से आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस के लिए रह रही हैं और कुछ के लिए लव्ड वंस, क्लोज वंस की तरफ से एक लविंग केयरिंग एनर्जीज आपके लिए रह रही हैं। ओवरऑल के लिए पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड चीज़ें ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं। कहीं रिलेशनशिप्स, लव्ड वंस आपके लिए अहम रहते हुए दिख रहे हैं या फिर उन पे आप फोकस कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए आंसरिंग the call का कार्ड है और ये कार्ड कहता है the time is now. बहुत ही क्लियर मैसेज है, जो भी आप पाना चाहते हैं उसी से रिलेटेड जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं उनको लेने का टाइम अभी है। कितनी बारी होता है ना, हम सोचते हैं कि भाई हम कल कर लेंगे या फिर अभी राइट टाइम नहीं है, दो महीने बाद या अगले साल करेंगे। तो फिर से मैं कहूँगी यहाँ पर कार्ड बहुत क्लियर मैसेज दे रहा है, जो भी आप पाना चाहते हैं, गोल है, मकसद है, उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेने का टाइम अभी है और अभी ही उसको आप परस्यू करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जेमिनी साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है कंट्रोल और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़े से रिजिड, थोड़े से फिक्सेटेड हो रहे हैं और हो सकता है इन the process या फिर अदरवाइज कंट्रोलिंग, डोमिनेटिंग भी हो रहे हैं। और देखिए यही सब चीज़ें हमेशा ही गलत नहीं होती हैं, कभी कभी सिस्टमैटिक तरीके से चीज़ों को करने के लिए हमें कंट्रोल और डोमिनेटिंग एनर्जीज भी चाहिए होती हैं। तो देखिए हर चीज़ का एक पॉजिटिव, हर चीज़ का एक नेगेटिव होता है। फिक्सेटेड और रिजिड एनर्जीज जब पॉजिटिव होती हैं तो will power, determination कहलाती हैं, जब नेगेटिव होती हैं तो जिद और स्टबर्न कहलाती हैं। इसी तरीके से देखिए अगेन मैं कहूँगी डिसिप्लिन मेंटेन करने के लिए, सिस्टमैटिक तरीके से चीज़ों को चलाने के लिए कंट्रोल भी ज़रूरी होता है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि इस वीक ख्याल रखें कि इन्हीं एनर्जीज़ को आप पॉजिटिवली यूज़ करें, ओवर ना कर दें जिससे कि आप या फिर जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं वो परेशान हों। पावर, पोजीशन, अथॉरिटी या तो आपको मिल रही है या फिर आप चाह रहे हैं, या किसी अथॉरिटेटिव फिगर के साथ आपकी इस वीक ज़्यादा इंटरैक्शन, ज़्यादा बातचीत रह रही है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए शेयरिंग का कार्ड है और ये कार्ड कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है, कहीं बहुत ही लविंग, केयरिंग, शेयरिंग वाली एनर्जीज की बात करता है। अब देखिए थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है अपने किसी लव्ड वन को आप हेल्प कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि यही हेल्प सपोर्ट आपको आपके किसी लव्ड वन से मिल रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई इवेंट है, सेलिब्रेशन है, गेट टुगेदर है, आप उसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए फीमेल हैं तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल का रोल ज़्यादा आपकी लाइफ में इस वीक रह रहा है और ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं, मदर हो सकती हैं, फ्रेंड हो सकती हैं, वाइफ हो सकती हैं, कुलीग हो सकती हैं, सिस्टर हो सकती हैं, अगेन कोई भी हो सकती हैं। और जब मैं कहती हूँ रोल रह रहा है मतलब आपकी ज़्यादा इंटरैक्शन उनसे हो रही है, ज़्यादा बातचीत हो रही है, ज़्यादा आप उनके साथ इस वीक कनेक्ट कर रहे हैं, उनकी तरफ से कोई हेल्प आपको मिल रही है या आपकी तरफ से कोई हेल्प उनके लिए है। और कहीं देखिए इस कार्ड में शेयरिंग लिखा हुआ है तो हो सकता है आप उनसे ज़्यादा शेयरिंग कर रहे हैं या फिर वो आपसे कोई भी चीज़ ज़्यादा शेयर कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए अगेन कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आप शेयर कर रहे हैं या फिर आपके कोई लव्ड वन आपके साथ शेयर कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है पैशन एंड प्लेजर और ये कार्ड कहता है सेवर your life. तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है कि जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हैं आप उनको एंजॉय करें। और कितनी बारी देखिए हमारी लाइफ में कुछ इश्यूज़ होते हैं, मसले होते हैं और हम इतना उनमें डूब जाते हैं कि हम चीज़ों को एंजॉय नहीं कर पाते हैं। तो कभी-कभी ना ये एंजॉयमेंट, ये प्लेजर हमें ढूंढना पड़ता है। तो इस तरीके की एनर्जीज़ में इस वीक ज़रूर रहें और जो भी काम करें बहुत पैशनेटली करें। ओवरऑल के लिए देखिए ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है और इस हिसाब से हम देखें तो इन जनरल की एनर्जीज़ का कार्ड ये भी कह रहा है कि इंजॉयमेंट, प्लेजर, हैप्पीनेस इस वीक आप लोगों के लिए रहेगी। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे थर्सडे एंड संडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।